इस वीडियो में मैं आपको अपनी कहानी बताऊंगा, कैसे मैंने खुद से coding सीखा और कैसे मैंने Software Engineer की जॉब ली और क्यों मैंने टेंथ के बाद अपनी जो स्कूल की पढ़ाई है, कॉलेज की पढ़ाई वो छोड़ दिया। जी हाँ, मैंने टेंथ के बाद केवल मैं इलेवेंथ में गया था, उसके बाद मैंने अपनी कोई भी फॉर्मल एजुकेशन कंप्लीट नहीं किया। फिर भी तीन साल से मैं एज अ Software Engineer काम कर रहा हूँ। तो ये सारी स्टोरी मैं बताऊंगा और कैसे आप भी सीख सकते हैं रिगार्डलेस ऑफ आपकी जो क्वालिफिकेशन है, आपका जो बैकग्राउंड है, उसके बावजूद भी आप भी एक कोडर बन सकते हैं, एक Software Engineer बन सकते हैं और आप भी जॉब पा सकते हैं। तो पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। मेरा नाम अनुराग सिंह है और मैं एक Software Engineer हूँ। पिछले तीन साल से मैं बैंगलोर में एज अ Software Engineer काम कर रहा हूँ। मैंने पहली कंपनी जो ज्वाइन की थी उसका नाम था डिजिट इंश्योरेंस। अभी मैं एक यूके बेस्ड कंपनी के लिए रिमोटली काम करता हूँ। मैं यूपी के एक छोटे से गांव बिरवाभनी से आता हूँ। ये गोंडा जिले में पड़ता है जो कि अयोध्या के पास में है। और मैं पिछले डेढ़ साल से यूट्यूब पर हिंदी में फ्रंट एंड डेवलपमेंट सिखा रहा हूँ। मैंने फ्रंट एंड डेवलपमेंट के ऊपर एक पूरा कोर्स बनाया है जो कि आपको यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा एक प्लेलिस्ट के फॉर्म में। उसके अंदर मैंने हर एक चीज़ कवर किया जो कि फ्रंट एंड के अंदर रिक्वायर्ड होता है और बहुत सारे बच्चों ने उससे पढ़ा भी और उनकी जॉब भी लगी और बहुत सारे बच्चे रोज़ पढ़ रहे हैं, रोज़ देखते हैं, कमेंट करते हैं, उनको अच्छा लगता है कोर्स। और मेरा फैमिली बैकग्राउंड एग्रीकल्चर का है। मेरे पापा, मेरे दादा सब लोग किसान थे और मैं भी उन लोग के साथ खेती करता था, खेत में जाता था, खेत के जो सारे काम होते हैं हर एक काम करता था। हालांकि मेरे पापा खेती के साथ साथ गाड़ी भी चलाते थे, एक ड्राइवर भी थे। और जो मेरी एजुकेशन है, एक से लेके आठ तक मेरी एजुकेशन हिंदी मीडियम में हुई। मैंने हिंदी मीडियम में पहले एक से लेके पाँच तक सरस्वती शिशु मंदिर में पढ़ा, फिर छः से लेके आठ तक मैंने सरकारी स्कूल में पढ़ा। और मुझे शुरू से ही साइंस में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था, क्योंकि जब हम लोग रात को सोते थे छत पे तो मेरे पापा एलियंस की बात करते थे, दूसरे ग्रहों की बात करते थे, बहुत सारी मतलब पृथ्वी पे दिन रात कैसे होता था, इस सब चीज़ की बात करते थे। तो मुझे साइंस में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट था, इसीलिए मैं अपने सिलेबस की किताब छोड़ के मैं दूसरी किताब पढ़ता था, जो जो भी साइंस की किताब होती थी। मैं जब एट्थ सिक्स सेवन्थ एट्थ में था तब मैं नाइन टेंथ की साइंस की किताब मांग के पढ़ता था। मेरे जो कज़िन लोग थे उनकी मैं किताब ले आता था, मैं उससे पढ़ता था। और मैं क्लास में हमेशा एवरेज स्टूडेंट था, मतलब ठीक ठाक सेवेंटी एट्टी परसेंट के बीच में ऐसे ही नंबर आते थे, कभी टॉप नहीं किया मैंने। और मेरे घर से भी कोई प्रेशर नहीं था, ना तो पापा का ना तो मम्मी का, बस हम पढ़ते थे, बस पास हो जाएं उतना ही काफ़ी था। और हमें जो भी इंटरेस्ट लगे, जो भी अच्छा लगे, हम वही पढ़ते थे। और फिर बीच में ही मुझे मैथ्स में काफ़ी इंटरेस्ट आने लगा। मैथ्स में इंटरेस्ट आने का कारण था, एक हमारे सोनू भैया हैं, उन्होंने काफ़ी इंटरेस्ट मेरा मैथ में जगाया। उन्होंने कहा कि वो जो पेड़ देख रहे हो उसकी हाइट बिना उस पर चढ़े हम लोग नाप सकते हैं। कैसे? मैथ्स से। मैथ्स में एक त्रिकोणमिति होता है, उससे हम लोग नाप सकते हैं। उसके बाद मुझे मैथ्स में भी काफ़ी इंटरेस्ट आने लगा। मुझे लगा कि रियल लाइफ की चीज़ें हम मैथ्स से कर सकते हैं। तो साइंस और मैथ्स में, साइंस में मेरे पापा के कारण इंटरेस्ट आया, मैथ्स में सोनू भैया के कारण इंटरेस्ट आया। फिर ये दोनों मेरे फेवरेट सब्जेक्ट थे, इसको मैं हमेशा पढ़ता था।
और क्लास में भी ठीक ठाक नंबर आ जाते थे, पास हो जाता था। मतलब कोई ख़राब स्टूडेंट नहीं, कोई बहुत अच्छा स्टूडेंट नहीं भी था, लेकिन पास हो जाता था मैं। क्लास में मेरी थर्ड फोर्थ रैंक ऐसे ही आती थी, सेकंड भी नहीं आई है कभी मेरी, केवल थर्ड और फोर्थ या फिफ्थ ऐसे ही रैंक आती थी और किसी को कोई दिक्कत नहीं है, मैं आराम से पढ़ता था। एक बार क्या हुआ था कि मैं जब एट्थ क्लास में था तो स्कूल से आता था, साइकिल पे मेरा बैग रहता था और मैं <laughs> साइकिल खड़ी करता था, फिर उसके बाद खाना खाता था, सोता था, सुबह उठा के साइकिल चला जाता था। मतलब मेरा बैग उसी साइकिल में लगा रहता था। जब ऐसे कई दिनों तक मेरे पापा ने देखा कि मेरा साइकिल में बैग लगा ही रहता है, बैग ही नहीं उतरता है, तो उन्होंने कहा कि बैगवा उतारत ना हो का, मतलब ये हमारी जो अवधी भाषा है ना, उसमें उस भाषा में उन्होंने बोला कि बैग उतारते नहीं हो क्या, मतलब पढ़ते नहीं हो क्या। तो मैंने कहा मैं पढ़ता हूँ, दूसरे मतलब आकाश भैया और आशीष भैया की किताबें मांग लिया है, उससे मैं पढ़ता हूँ। बेसिकली हमारे वो एल्डर ब्रदर हैं, मतलब कज़िन हैं, तो उनकी किताबें मैं पढ़ता था, साइंस की, मैथ्स की। उन्होंने बोला ठीक है, कोई बात नहीं। तो ये हाल था, मतलब स्कूल का मैं छूता भी नहीं था। तो फिर एट्थ क्लास में मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं थी, मैं बेसिकली हिंदी मीडियम से ही पढ़ा था, तो इंग्लिश जैसे हर एक हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स की होती है वैसे ही मेरी भी इंग्लिश थी। फिर क्या हुआ, एक बार हमारे स्कूल में गणतंत्र दिवस था, या मुझे लगता है पंद्रह अगस्त रहा होगा या छब्बीस जनवरी, तो उसमें एक दोस्त ने कहा कि चलो बगल में एक दो तीन किलोमीटर एक स्कूल है जहाँ पे काफ़ी अच्छा स्कूल है, चलो चल के देख के आते हैं। तो मैं उसके साथ गया देखने वहाँ पे पंद्रह अगस्त। तो स्कूल मुझे काफ़ी बड़ा लगा, काफ़ी अच्छा लगा, और वो इंग्लिश मीडियम स्कूल था और हमें पता भी नहीं था कि एक इंग्लिश मीडियम स्कूल हमारे चार पाँच किलोमीटर, तीन चार किलोमीटर दूरी पे है। तो मैंने घर पे बोला कि मुझे इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ना है, तो मम्मी ने पापा से बात किया, तो फिर पापा मुझे और मेरी बहन को साइकिल पे बिठा के ले गए वहाँ पे। और आ, मैंने उन्होंने कहा कि इन्होंने एट्थ क्लास ऑलरेडी पास कर लिया है, एट्थ मैंने पास कर लिया था हिंदी मीडियम से। उन्होंने कहा कि आप एक बार फिर से एट्थ में एडमिशन कर लीजिए, एट्थ दोबारा से पढ़ लेंगे। तो उन्होंने एक फर्स्ट या सेकंड क्लास की एक कोई साइंस की बुक दे दी, बोला कि ये तुम पढ़ो, देखो क्या लिखा है इसमें। तो मैं उसका एक भी वर्ड नहीं पढ़ पा रहा था, बस is am are the this, बस यही सारे वर्ड जो दो तीन अक्षर के होते हैं वही सारे पढ़ पा रहा था। इम्पॉर्टेंट वर्ड लिखा था वो भी नहीं पढ़ पाया मैंने। तो उन्होंने कहा कि इनका एडमिशन हिंदी इंग्लिश मीडियम में हो ही नहीं सकता है। तो मैंने कहा कि अच्छा सेवन्थ क्लास में कर लीजिए आप। उन्होंने बोला हो ही नहीं सकता है, मतलब ये जो फर्स्ट क्लास की बुक नहीं पढ़ पा रहे हैं तो तो फिर मतलब ये कैसे कैसे काम चलेगा, ये फर्स्ट क्लास की ही बुक नहीं पढ़ पा रहे हैं, सारे बच्चे आराम से पढ़ लेते हैं। तो मैंने कहा कि आप आ, मुझे सेवन्थ क्लास में ले लीजिए, मैं बहुत मेहनत करूँगा, मैं दिन रात लगा के मैं इंग्लिश पढ़ना सीख जाऊँगा। उन्होंने बोला नहीं, मतलब हो ही नहीं सकता। मैंने कहा आप सिक्स्थ में ले लीजिए मुझे। <laughs> तो, तो उन्होंने मतलब हार मान के उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं सिक्स्थ में एडमिशन ले लेता हूँ। तो सिक्स्थ में एडमिशन हो गया मेरा और मैं अपने गांव का इंग्लिश मीडियम स्कूल में जाने वाला पहला लड़का था। मैं वहाँ पे गया तो सारे बच्चे मतलब सबको इंग्लिश आती थी, सब बड़े ही आराम से लिख लेते थे और मतलब पढ़ लेते थे। बोलता तो कोई नहीं था, सब हिंदी में ही बोलते थे, लेकिन कम से कम किताब पढ़ लेते थे और लिख लेते थे। जब टीचर बोलते थे तो उसको नोट डाउन कर लेते थे। मुझे नहीं आता था, तो मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया, बहुत ज़्यादा डिक्शनरी विक्शनरी खरीदी, सीख सीख के धीरे धीरे तो एक साल में मेरा इंग्लिश हो गया, मतलब उतना आ गया कि मैं पढ़ लूँ और लिख लूँ। तो काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया और फिर सारे स्टूडेंट्स के बराबर मैं आ गया जब तक सेवन्थ में मैं गया। और मेरी मैथ्स और हिंदी और बाकी अदर सब्जेक्ट साइंस वाइंस काफ़ी अच्छे थे। तो जो उन लोगों से नहीं होता था मैथ वैथ, क्योंकि मैं एट तक पढ़ा था तो मुझे ऑलरेडी आती थी सारी चीज़ें, मैं बड़े आराम से मैथ्स वैथ्स सॉल्व कर लेता था। हिंदी तो हिंदी मीडियम से ही था तो हिंदी तो अच्छी ही थी। तो बाकी सब्जेक्ट्स मेरे मेरे काफ़ी अच्छे थे, बस इंग्लिश के कारण जो भी दिक्कत थी वो थी। और एक साल में मैंने इंग्लिश भी ठीक ठाक कर ली थी, उन लोग के बराबर कर ली थी। फिर सेवन्थ में और मेहनत किया, थोड़ी और अच्छी हुई। फिर एट्थ में मैंने इंग्लिश का एक कोर्स किया, इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स, जिससे मुझे और भी अच्छे से इंग्लिश आ गई। मतलब एक तरह से जो मन में मैं सोच पाता था उसको भी मैं लिखने लगा। तो मैंने सिक्स सेवन्थ एट्थ ये दो बार पढ़ा, एक बार हिंदी मीडियम से, एक बार इंग्लिश मीडियम से। और जब मैं एट्थ में था और फिर उसके बाद नाइन्थ वाइन्थ में जाना हुआ तो आ, मेरे पापा ने कहा कि क्या बनोगे, तो मुझे मतलब कोई आइडिया नहीं था, मुझे लगता था साइंटिस्ट बनेंगे या एस्ट्रोनॉट बनेंगे, यही सबका एक वो होता है, एक ड्रीम होता है। उन्होंने कहा कि Software Engineer एक बढ़िया जॉब होती है, वो तुम ट्राई करना, Software Engineer देखो कैसे बनते हैं, क्या पढ़ना पड़ता है। तो वहाँ से मुझे पता चला कि Software Engineer कुछ होता है। और उनको ऐसे पता चला था कि वो जिनकी गाड़ी चलाते थे, वो एक ड्राइवर थे, तो जिनकी गाड़ी चलाते थे उनके बच्चे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स थे। तो वहीं से उनको पता चला था कि Software Engineer को जॉब होती है, अच्छी जॉब होती है, अच्छा पे होता है। तो उन्होंने बोला कि Software Engineer की जॉब अच्छी होती है, आ, वो ट्राई करना तुम देखना। तो मैंने कहा ठीक है देखेंगे। फिर नाइन्थ में मैं आया और नाइन्थ में मेरा एडमिशन, नाइन्थ में गांव में कोई कॉलेज नहीं था, कोई स्कूल नहीं था बेसिकली, तो हमें शहर में आना पड़ा। शहर में आके स्कूल में मैंने मेरा एडमिशन करवाया पापा ने। और उस टाइम पे पापा की सैलरी जो थी वो पाँच हज़ार थी और मेरी जो फ़ीस थी वो डेढ़ हज़ार थी, मतलब स्कूल की जो फ़ीस थी वही डेढ़ हज़ार थी। फिर कोचिंग वोचिंग किया तो दो ढाई हज़ार मेरे पढ़ाई में ही चले जाते थे, आधे से ज़्यादा सैलरी उनकी मेरी पढ़ाई में चले जाते थे। और तो फिर ये लगभग बारह तेरह या चौदह पंद्रह किलोमीटर दूर था मेरे घर से, रोज़ साइकिल से अप डाउन अप डाउन करना पड़ता था। तो नाइन्थ और टेंथ ऐसे ही मैंने पढ़ा। और टेंथ का जब मैं एग्ज़ाम देके मेरा ख़त्म ही हुआ तभी मेरे पापा का एक्सीडेंट हो गया। वो अपनी ड्यूटी करके घर आ ही रहे थे, लगभग एक दो किलोमीटर दूर ही बचा था घर। उनका बाइक से एक्सीडेंट हो गया, एक किसी गाड़ी ने ठोकर ठोकर मार दी और फिर वो पास हो गए वहाँ पे। मैं वहाँ पे गया था तो उनका मतलब उनकी बॉडी पर कोई खरोच नहीं थी, लेकिन उनकी जो सीने की हड्डियाँ थी वो सारी टूट गई थी। एकदम सीना टच करने पे लगता था जैसे पेट है, मतलब वहाँ पे कोई हड्डी ही नहीं है। फिर उनको हॉस्पिटल लेके गए, कोई फ़ायदा नहीं था, बस लेके गए। और मैं वहाँ पे मतलब रोया नहीं, मैं रो नहीं पाया। मैंने सोचा कि अगर मैं रोऊंगा तो मेरी मम्मी का, मेरी भाई बहन का क्या होगा, क्योंकि उस टाइम पे मैं ही सबसे एल्डेस्ट एक मेल था मेरी फैमिली में। मेरे दादा ऑलरेडी पास आउट हो चुके थे दो तीन साल पहले और मैं ही सबसे बड़ा एक आदमी था। तो मैंने सोचा कि नहीं रोते हैं, रोना आ रहा था लेकिन फिर भी कंट्रोल कर रहा था मैं अपने आप को। फिर उसके बाद लगा कि अब अब क्या करें, अब तो कुछ है नहीं, अब तो पढ़ाई भी नहीं हो पाएगी। लेकिन फिर भी मेरी मम्मी ने मेरी पढ़ाई नहीं बंद होने दी। जो भी मेरे पापा की ज़िम्मेदारी थी वो उन्होंने उठाई। वो एक एज ए आशा वर्कर काम करती थी और उससे जो भी पैसा मिलता था, जो दो तीन हज़ार इससे ज़्यादा नहीं मिलता है, उससे मेरी पढ़ाई और घर का खर्चा और जो हमारा खेत था उसको हमने लीज़ पे दे दिया। बेसिकली ऐसे लीज़ पे दे देते हैं खेत को, साल में कुछ पैसा मिलता है, बीस तीस हज़ार ऐसे ही साल में पैसा मिलता था उसका सालाना। तो लीज़ पे दे दिया खेत। और पापा के कुछ एल के पैसे थे जो कि काम आए, वो आ, मेरे आगे के इलेवेंथ की पढ़ाई के लिए यूज़ हुए। तो मैं इलेवेंथ में भी स्कूल गया, वही सेम स्कूल जहाँ पे नाइन टेंथ पढ़ा था। इलेवेंथ में भी मैं स्कूल जाता था और हमारे एक सर जी थे, रुपेश सर जी, उनको जब पता चला कि आ, मेरे पापा नहीं हैं तो उन्होंने मुझे फ्री में मैथ की कोचिंग दी। पहले भी मैं उन्हीं से पढ़ता था, उन्होंने मेरी कोचिंग मैथ की जो थी उसको फ्री कर दिया। लेकिन स्कूल का जो फ़ी था वो देना था, स्कूल का और जो दूसरे कोचिंग्स थे उनका फ़ी मैं देता था। और मुझे ये रास्ता पता था कि अगर Software Engineer बनना है तो हमें आईआईटी करना होगा, आईआईटी के बाद फिर बीटेक करना होगा, उसके बाद ही Software Engineer बनने का सपना देखा जा सकता है। तो बेसिकली आई आईआईटी करने के लिए फ़िज़िक्स और मैथ इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मेरा इंटरेस्ट भी था, मैं नाइन टेंथ तक खुद से ही पढ़ता था और सब कुछ समझ में आ जाता था। लेकिन जब मैं एलेवेंथ क्लास में गया तो मैथ्स तो मैं मैनेज कर ले रहा था, मुझे समझ आ रही थी खुद से पढ़ के, और थोड़ा बहुत कोचिंग कोचिंग से क्या मतलब खुद से ही पढ़ के आ रही थी। और आ, आ, मतलब जो कोचिंग में पढ़ता था कोचिंग भी हेल्प करती थी। लेकिन फिजिक्स जो है वो खुद से नहीं समझ आ रही थी मुझे। फिजिक्स में मैं एकदम परेशान हो गया। फिजिक्स एक मेरा फेवरेट सब्जेक्ट था, बहुत ही फेवरेट सब्जेक्ट था। फिजिक्स मैंने खुद से पढ़ने की बहुत कोशिश की, अलग अलग किताबें खरीदी, अलग अलग मैं कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में गया। गोंडा में, हमारे ज़िले में जितने भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स इंस्टीट्यूट्स हैं उन सब में मैं गया।
लगभग तीन चार इंस्टीट्यूट्स में गया, वहाँ पे मैंने फिजिक्स सोचा कि कोई ना कोई तो पढ़ाएगा ही, लेकिन कोई भी सही से पढ़ा नहीं रहा था। मतलब सब लोग ये बता रहे थे कि ये आपके एग्ज़ाम में आएगा और इसको तुम फोकस करो, इससे आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। जबकि मैं शुरू से कभी भी एग्ज़ाम के लिए पढ़ा ही नहीं था और मुझे वो समझ ही नहीं आता था कि एग्ज़ाम के लिए क्यों पढ़ें भाई। मतलब हमें समझने के लिए पढ़ना है, हमें इसलिए पढ़ना है ताकि हम अपने जीवन में उस चीज़ को यूज़ कर पाएँ, हमें अपने जीवन में दिखे चीज़ें। तो मैंने बहुत ट्राई किया, बहुत आ, सारे कोचिंग्स में गया, लेकिन कुछ भी वर्कआउट नहीं किया, कोई पढ़ा नहीं पाया सही से। सब बेसिकली एग्ज़ाम्स क्लियर करवाने के लिए पढ़ा रहे थे, जो कि मेरा मोटिव ही नहीं था। एग्ज़ाम तो क्लियर हो ही जाएगा अगर मुझे समझ आ गया है, एग्ज़ाम तो मैं निकाल ही लूँगा, सेवेंटी एट्टी परसेंट से निकाल लूँगा, मुझे इतना कॉन्फिडेंस था, बस मुझे टॉपिक समझा दे कोई। तो नहीं समझा पाया, फिर मेरा इंटरेस्ट काफ़ी कम हो गया पढ़ाई में। और मेरी जो वो थी, एक उम्मीद थी कि मैं मैं आईआईटी निकालूंगा और फिर Software Engineer बनूंगा, बीटेक करूंगा, वो सारी ख़त्म होने लगी, धीरे धीरे एकदम ख़त्म हो गई और पढ़ाई से इंटरेस्ट चला गया। इतने सारे कोचिंग्स में भटकने के बाद भी जब मुझे फिजिक्स नहीं समझ आया, कोई भी टीचर मुझे फिजिक्स नहीं समझा पाया, तो मैं बहुत ही हेल्पलेस फील कर रहा था। एकदम से अंदर से ब्रोक हो गया था कि मतलब कैसे मैं खुद से समझ नहीं पा रहा हूँ और कोई टीचर पढ़ा नहीं पा रहा है, अब मैं क्या करूँ। मतलब एकदम से पढ़ाई से इच्छा ही ख़त्म हो गई थी, क्योंकि जो मेरा फेवरेट सब्जेक्ट था वो मुझे समझ ही नहीं आ रहा था। तो इलेवेंथ किसी तरह से मैंने एग्ज़ाम दिया और आज तक मैंने उसका एग्ज़ाम का रिज़ल्ट नहीं देखा। मैं पास हुआ हूँ कि फ़ेल हुआ हूँ इलेवेंथ में। बेसिकली इलेवेंथ में कौन फेल होता है, कुछ मार्क्स से पास ही हो गया हूँ, लेकिन मैंने रिज़ल्ट नहीं देखा। एक टाइम ऐसा था, मतलब मेरे घर पे तो पता था, मेरी मम्मी को, मेरे भाई बहन को, सबको पता था कि मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं स्कूल नहीं जा रहा हूँ, लेकिन अगल बगल पड़ोस वड़ोस वालों को मैंने कुछ नहीं बताया था कि मैं मैं ट्वेल्थ नहीं पढ़ रहा हूँ या नहीं कंप्लीट कर रहा हूँ। फिर ट्वेल्थ का एग्ज़ाम हुआ तो सबने पूछा कितने नंबर आए, मैंने बोला सेवेंटी परसेंट नंबर आए। सबको मैंने बता दिया कि मैं पास हो गया ट्वेल्थ। तो लेकिन फिर आ, मैंने सोचा कि बाद में कभी कर लेंगे, बता देंगे यूपी बोर्ड से या ऐसे ही किसी सरकारी बोर्ड से कर लेंगे। तो फिर उसके बाद आ, सब लोगों ने कहा कि, मम्मी ने कहा और जो जिन लोग को पता था कि नहीं किया, उन लोगों ने कहा कि कर लो, किसी आ, किसी मीडियम से कर लो, यूपी यूपी बोर्ड से ही कर लो। तो एक एनआईओएस बोर्ड होता है बेसिकली, जैसे इग्नू इग्नू से बहुत लोग बीसीए करते हैं तो ओपन स्कूलिंग होता है, वैसे ही एनआईओएस बोर्ड होता है। फॉर्म भर देना होता है, आपको असाइनमेंट सबमिट करने होते हैं और वो तुम ऑनलाइन मतलब ऐसे ही तुम लर्निंग करो, कोई क्लास नहीं होती है बेसिकली, डिस्टेंट लर्निंग, खुद से ही पढ़ो और एग्जाम दो जाके।
तो मैंने उससे फॉर्म भर दिया। मैंने पढ़ाई वढ़ाई नहीं की, मतलब मैंने कोई पढ़ाई नहीं की, मेरा कोई इंटरेस्ट ही नहीं आ रहा था, समझ समझ में ही नहीं आ रहा था कहाँ से पढ़ाई करता मैं। तो जो मेरा फेवरेट सब्जेक्ट था वही नहीं समझ में आ रहा था, फिर क्या करूँगा, क्या मतलब पढ़ के क्या ही कर लूँगा। तो फिर मैंने एग्ज़ाम दिया एन बोर्ड का, ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया। और ये पहली बार था कि जब मैं फ़ेल हुआ था, क्योंकि मैंने बिल्कुल भी कुछ नहीं पढ़ाई की थी, बस जाके एग्ज़ाम दे दिया था। तो इंग्लिश को छोड़ के बाकी सारे आ, बाकी सारे सब्जेक्ट्स के जो रिजल्ट थे वो सिंगल डिजिट में थे। आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा, आप देख लेना। मेरा जो नाइन्थ जो ट्वेल्थ का रिजल्ट था वो ये था। बेसिकली मैं फेल हो गया बुरी तरीके से। तो इसमें फेल हो गया तो फिर एन बोर्ड के सर ने कहा कि तुम हिंदी मीडियम से भर दो, हिंदी मीडियम वाले बच्चे पास हो जाते हैं, ज़्यादातर लोग सब सभी लोग पास हो जाते हैं। तो मैंने हिंदी मीडियम से भर दिया, एन बोर्ड से ही हिंदी मीडियम में भर दिया। फिर दोबारा से एग्ज़ाम दिया मैंने, दोबारा से वही हाल हुआ। बस कुछ सब्जेक्ट्स में जैसे हिंदी और इंग्लिश, उसमें हिंदी और इंग्लिश सब्जेक्ट था जिसमें दो डिजिट में नंबर आए, और फिजिक्स में भी दो डिजिट में नंबर आया, बाकी सारे में फिर से सिंगल डिजिट में, और मैं फिर से फेल हो गया। उसके बाद से मैंने कहा कि छोड़ो, ये सब नहीं करूँगा। मेरा स्कूल और कोचिंग से एकदम से विश्वास उठ गया था। मैंने मम्मी से कहा, मम्मी एक लैपटॉप खरीद दो मेरे लिए, मैं coding सीखूंगा और ऐप बनाऊंगा, मैं एक ऐप डेवलपर बनूंगा। तो उन्होंने किसी तरह से एक लैपटॉप ख़रीदा मेरे लिए, कुछ पैसे इकट्ठा करके एक डेल का लैपटॉप ख़रीदा। तो मैंने सोचा कि ऐप डेवलपमेंट सीखते हैं। ये 10 अगस्त 2016 की बात है जब मुझे अपना पहला लैपटॉप मिला था। मैंने सोचा कि इसमें हम coding सीखेंगे, हम ऐप बनाएंगे। मैंने एंड्रॉयड स्टूडियो डाउनलोड किया, मुझे कहीं से पता चला, बेसिकली एक मेरे फ्रेंड ने बताया एंड्रॉयड स्टूडियो से हम ऐप डेवलपमेंट कर सकते हैं। वो जो मेरा फ्रेंड था वो ऑलरेडी कंप्यूटर साइंस में डिप्लोमा कर रहा था, उसका नाम फैज़ है, फैज़ इलाही नाम है, और आज वो मेरे साथ यहीं पे बैंगलोर में काम भी करता है। तो मेरी पुरानी कंपनी में वो अभी जॉब कर रहा है। उसने बोला एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल करो और हम लोग ऐप डेवलपमेंट करेंगे। इंस्टॉल किया तो इतना खतरनाक उसका इंटरफेस था, कुछ समझ ही नहीं आया। तो हमें लगा कि हमें इसके लिए जावा लैंग्वेज सीखनी चाहिए। जावा के लिए यूट्यूब से कुछ वीडियोस डाउनलोड किए तो वो भी नहीं समझ आया। उसमें बेसिकली मुझे पता ही नहीं था कि कब कहाँ से शुरू करना है, कहाँ से नहीं, बीच से कहीं देख रहा था, सीधा ऐप बनाने पे पहुँच गया था। तो कोई गाइडेंस नहीं थी, तो कुछ हुआ नहीं ज़्यादा, मतलब <laughs> केवल इंस्टॉल ही किया था, बस इतना ही हो पाया था। इंस्टॉल हो गया था, उसके बाद कोई ऐप वैप नहीं बना। थोड़ा एक आध महीना ट्राई किया, लेकिन एक आध महीना क्या दस पंद्रह दिन ही ट्राई किया, लेकिन कुछ हुआ नहीं, मतलब कोई कोर्स नहीं मिला सही से, कोई सही से गाइडेंस नहीं मिली, क्या पहले सीखें क्या बाद में, तो छोड़ दिया वो भी, मतलब एंड्रॉयड स्टूडियो को अनइंस्टॉल कर दिया और उसमें एसफॉल्ट नाइन गेम डाउनलोड कर लिया। दिन भर मैं वही बैठ के खेलता था उसमें।
फिर उसके बाद में उसी दोस्त ने, फैज़ ने ही मुझे बोला कि सी लैंग्वेज सीख लो कम से कम। तो सी लैंग्वेज सीखोगे तो वो बेसिकली बेसिक फंडामेंटल होता है एक लैंग्वेज का, जो भी लैंग्वेज है सब कुछ सी से ही स्टार्ट हुई है। तो उन्होंने सौरभ शुक्ला सर का चैनल रिकमेंड किया, तो उससे मैं देखने लगा, काफ़ी अच्छा लगा, प्रोग्रामिंग समझ में आने लगी मुझे, कंडीशनल्स, if else, loops और ये एरेज, ये सारी चीज़ें समझ में आने लगी। तो मैंने उनका सी सीखा, सी प्लस प्लस भी सीखा और क्वेश्चंस भी सॉल्व किए जो डीएसए टाइप में क्वेश्चंस होते हैं कुछ। ये 2018 की बात है जब मैंने सी सीखा, सी प्लस प्लस सीखा। 2017 में बेसिकली एसफॉल्ट नाइन खेलता था और बच्चों को कोचिंग पढ़ाता था और मैंने अपने इंग्लिश पे काम किया। मैंने सोचा कि कुछ नहीं तो कम से कम इंग्लिश ही इंप्रूव करते हैं। इंग्लिश के वीडियोस देखता था, इंग्लिश के पॉडकास्ट सुनता था, तो इंग्लिश मैंने इम्प्रूव किया 2017 में और बच्चों को मैंने कोचिंग पढ़ाई और लैपटॉप का यूज़ केवल गेम खेलने के लिए किया लगभग एक साल तक। फिर वही सी सीखा, उसके बाद फिर सी सीखने के बाद क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद कुछ समझ नहीं आया कि अब क्या करें, मतलब ये तो ठीक है आ, कर लिया है, क्वेश्चंस भी सॉल्व कर रहे हैं, लेकिन बनेगा क्या इससे, तो कुछ समझ नहीं आया। फिर आ, मैंने सोचा कि वेब डेवलपमेंट सीखते हैं। यूट्यूब से मैंने आ, कुछ वीडियोस डाउनलोड किए, कुछ कोर्सेज बेसिकली वेब डेवलपमेंट के लिए डाउनलोड किए। ये 2019 की बात है और 2019 के स्टार्टिंग की बात है। मैंने कुछ वीडियोस डाउनलोड किए, मैंने सोचा कि ट्राई करते हैं, देखते हैं। तो वो इस तरह से पढ़ा रहे थे बेसिकली एक एक टैग बोले कि इसको तुम्हें याद रखना पड़ेगा। नोटपैड में पढ़ा रहे थे, उन्होंने कहा कि ये ओपनिंग टैग है, ये क्लोजिंग टैग है, इसमें एक्सक्लेमेशन मार्क, इधर स्लैश लगाना है, फिर एंगुलर ब्रैकेट लगाना है। वही देख के मैंने कहा वेब डेवलपमेंट इससे अच्छा तो सी लैंग्वेज है, ये तो वेब डेवलपमेंट सबसे ख़राब चीज़ है। मेरा ऐसा परसेप्शन बन गया वो देखने के बाद। मैंने कहा ये तो एकदम ही रटने वाली चीज़ है, इसमें तो कुछ काम की चीज़ है ही नहीं। तो उसको मैंने छोड़ दिया। मैंने कहा वेब डेवलपमेंट तो सीखेंगे नहीं, चाहे जो हो जाए। ये 2018 की बात है जब मैंने first time web development try किया और उससे भी विश्वास उठ गया। मैंने सोचा अब क्या करें, ऐप डेवलपमेंट भी नहीं कर सकते क्योंकि मुश्किल है, कोई पढ़ाने वाला नहीं है। और उस टाइम पे इतना ज़्यादा कोर्सेज, इतने ज़्यादा वीडियोस नहीं थे उस टाइम पे, बहुत ही रेयर थे सारी चीज़ें। तो मैंने सोचा कि अब क्या करेंगे, वेब डेवलपमेंट भी नहीं कर सकते, ऐप डेवलपमेंट भी नहीं कर सकते, सी का यूज़ करके क्या ही कर लेंगे, मतलब आ, कुछ बना भी नहीं पाएंगे। कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए थे लेकिन अब कितना सॉल्व करें, उतना मन नहीं करता, उतना motivation नहीं रहता है। तो फिर मैंने सोचा कि अब चलो घर चलते हैं, यहाँ पे शहर में रह के फालतू में पैसा खर्च करने से कोई मतलब नहीं है। घर चलेंगे, खेती करेंगे, आराम से रहेंगे, जी तो लेंगे ही, कोई दिक्कत नहीं है। सारे सपने चूर हो गए। मैं घर आया, मैंने मम्मी से कहा कि अब कुछ नहीं करेंगे, घर पे ही रहेंगे, खेती वेती करेंगे, देखेंगे जो होगा वो होगा। कोई उम्मीद नहीं बची थी कि अब कुछ हो ही पाएगा।
तो मैं खेती करने लगा, मैंने सोचा कोई दुकान उकान खोल लेंगे, खर्चा वर्चा चलता रहेगा। मैंने इतने हद तक सोच लिया था कि अब हम दुकान ही करेंगे कि मैं एक सीमेंट और मोरंग बालू की जो दुकान होती है ना, मैं उस पर चला गया, उस दुकान पे चला गया कि हम यहाँ पे बनवाएंगे दुकान और फिर वहीं पे दुकान करेंगे। तो उस दिन पे वो आदमी नहीं था, मतलब दुकान बंद थी और उस उस एरिया में लगभग एक ही दुकान थी जो पास में थी। तो मैं लौट आया, मैंने सोचा कि कोई बात नहीं, दूसरे दिन जाएंगे। फिर दूसरे दिन मेरा मूड बदल गया, मैंने सोचा दुकान उकान नहीं करते हैं, कुछ खेती ही करते हैं, थोड़ा अच्छे से खेती करते हैं, खेती से कुछ हो जाएगा, खेती में कुछ काम करेंगे। तो मैं खेती करता था, कुछ ज़्यादा, बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे नहीं किया, नॉर्मली ही खेती कर रहा था। गाय चराता था, हमारी गाय थी, गाय को लेके जाके चराना, खेती करना, गेहूं काटना, धान काटना, काट के उठा के लेके आना। थोड़ा बहुत मजदूर लोग काम करते थे, थोड़ा हम भी करते थे साथ में। तो यही चलता रहा और फिर उम्मीद ख़त्म हो गई थी कि कुछ कर पाएंगे, कुछ अच्छा खासा सॉफ्टवेयर में, तो कोई उम्मीद ही नहीं थी कि ऐसा कुछ कर पाएंगे। फिर मुझे स्पिरिचुअलिटी में इंटरेस्ट आ गया कि अपने दिमाग को, अपने माइंड को कैसे कंट्रोल रखते हैं, कैसे काम रखते हैं। हालांकि मेरा दिमाग पहले से ही काम रहता था, आ, कोई गुस्सा उस्सा ज़्यादा नहीं करता था मैं, लेकिन और भी ज़्यादा कैसे दूसरों की बातों का फ़र्क ना पड़े, क्योंकि जब मैं कुछ नहीं कर रहा था तो लोग बोलने लगे थे कि भाई क्या कर रहे हो, क्या करोगे, आ, कुछ करना है कि नहीं। गांव में जब लोगों को पता चला कि इन्होंने 12th भी नहीं किया, दो साल शहर में बर्बाद करके आ गए हैं और लैपटॉप ले लिए हैं, मोबाइल ले लिए हैं, सब बिगड़ रहे हैं, सब आ, मतलब मोबाइल लेके बिगड़ते ही तो हैं सब, और क्या करते हैं। तो लोग बोलने लगे कि क्या कर रहे हो, कुछ करोगे कि नहीं, कुछ करो। तो इसके लिए वो लोग भी चाहते थे कि कुछ करें और मतलब बोलने लगते हैं जब कुछ ना करो, घर में बैठे रहो दिन भर, थोड़ा बहुत बाहर का काम कर लो। घर में दिन भर मैं घर में ही बैठा रहता था, अपना मैं स्पिरिचुअलिटी की चीज़ें देखता रहता था। मुझे सदगुरु मिले, सदगुरु की बातें मुझे काफ़ी अच्छी लगी और समझ आई। मैंने उनके लगभग एक टाइम पे सारे वीडियोस देख डाले थे और वो वीडियोस देखने से मुझे ये फ़ायदा हुआ कि मैंने अपने माइंड पे और अपने एक्शंस पे काफ़ी हद तक कंट्रोल पा लिया। बेसिकली कोई भी कुछ भी बोले बाहर से मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता था। पहले भी मतलब था, पहले भी गुस्सा उस्सा नहीं करता था, लेकिन फ़र्क पड़ता था। अब तो सदगुरु की बातें सुनने के बाद मुझे एकदम से ही आ, मतलब बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल में हो गया, एकदम माइंड काम रहने लगा, सब कुछ था, मतलब खुश भी रहने लगा, लेकिन कुछ कर नहीं रहा था। तो एक हॉलोनेस थी अंदर, एक एम्प्टीनेस था कि कुछ करना चाहिए था, कुछ कर नहीं रहे हैं। तो माइंड तो शांत था, कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन एक कमी थी अंदर जो कि बोल रही थी कि कुछ कुछ करो तुम, मतलब क्या कर रहे हो, ऐसे ही मर जाओगे, ऐसे ही आए थे। और जब मैं घर पे बैठा रहने लगा तो मेरे एक पहचान के भैया हैं, उन्होंने कहा कि हमारी एक कॉपर बॉटल की फैक्ट्री है, तुम यहाँ से कॉपर बॉटल्स उठाओ, हम तुम्हें दो सौ रुपये में बॉटल्स देंगे और तुम दुकान पे ढाई सौ तीन सौ का बेच दो, इससे तुम्हारा कुछ हो जाएगा, प्रॉफिट होगा और तुम कुछ कमा लोगे। तो मैं ये करने लगा, मैंने उनसे बोतल्स ली, वो मुझे डिलीवर करते थे कुछ बोतल्स, बीस पच्चीस बोतल्स, और मैं साइकिल पे लेके उसको दुकान दुकान जाकर दुकान में बोतल्स बेचता था, कभी ढाई सौ की, कभी तीन सौ की। एक दुकान वाले ने मुझसे कहा कि आप मुझे दस बॉटल्स दे दीजिए, मैं आपको अभी कुछ पैसा दे देता हूँ, बाकी जब सारी बॉटल्स बिक जाएंगी तो मैं आपको पैसा दे दूंगा। उसने मुझे एक हज़ार रुपये दे दिया। मैंने भी मा-, मान लिया कि मतलब मैंने भी विश्वास कर लिया कि पैसा दे ही देगा, कहीं भाग थोड़ी जाएगा, इसकी तो पूरी दुकान है यहीं पे हमारे शहर में है। तो उसने मुझे एक हज़ार रुपये दे दिया। फिर उसने बोला था कि एक महीने बाद हम दे देंगे इसका पैसा। तो एक महीने बाद जब मैं मांगने गया तो उसने कहा कि भाई बॉटल्स तो बिक ही नहीं रही हैं, मतलब बहुत बहुत कम दाम में बिक रही हैं, कोई ले ही नहीं रहा है उसको। तो मैंने कहा कि अच्छा जितनी बिकी हो उसका दे दो पैसा। उसने मुझे पाँच सौ रुपये दिया और उसने कहा कि बॉटल्स नहीं बिक रही हैं। मैंने कहा कि तो मेरी बॉटल्स वापस कर दो। तो उसने मुझे टूटी फूटी दो तीन बॉटल्स उसके पास ऑलरेडी थी, वो रिटर्न कर दिया और कहा कि भाई बस इतना ही है और कुछ नहीं हो पाएगा। तो वहाँ से भी उस <laughs> जो बिज़नेस एक स्टार्ट किया था, बिज़नेस क्या था, एक थोड़ा बहुत जो सेलिंग करता था, उससे भी विश्वास उठ गया। इस इंसिडेंट के बाद से मैंने बॉटल्स बेचना भी बंद कर दिया, क्योंकि कोई इंटरेस्ट था भी नहीं और एक धोखा भी मिल गया। तो मैंने कहा कि बेचना उचना मुझसे नहीं हो पाएगा, खेती करेंगे, साधारण जीवन जिएंगे, इन सब के चक्कर में नहीं पड़ना है। लगभग सभी ने कुछ ना कुछ कहा कि कुछ करो, कुछ खाली क्यों बैठे हो, कुछ काम कर लो, कुछ नौकरी लगवा दें, कुछ कर लो। रिश्तेदारों ने भी कहा, पड़ोसियों ने भी कहा, सबने कहा, लेकिन मेरी मम्मी ने कुछ नहीं कहा कि कुछ करो। उन्होंने कहा कि तुम्हें जो अच्छा लगे वो करो और हम कर लेंगे, जो भी हमें, जो भी कमाना धमाना है वो हम कर लेंगे, तुम आराम से बैठे रहो, पढ़ाई करो, जो भी मतलब तुम्हें अच्छा लगे वो करो। तो उन्हें मतलब बेसिकली पता था बिहाइंड द सीन्स, मतलब मैं कुछ गलत नहीं कर रहा हूँ, कोई पिक्चर मूवी तो देख नहीं रहा था, अपने ऊपर काम कर रहा था, इंग्लिश अच्छी कर रहा था, एक ना एक दिन कुछ कर लूँगा। तो वो विश्वास था उनको मेरे ऊपर कि मैं कुछ कर लूँगा, इसीलिए उन्होंने कोई कभी भी जॉब करने के लिए या काम करने के लिए या पढ़ाई करने के लिए कोई भी फोर्स नहीं किया था मेरी मम्मी ने। बाकी उनको छोड़ के, मतलब मेरे परिवार वालों को छोड़ के बाकी सब लोगों ने बोला कि कुछ करो, कुछ करो। तो मेरी बुआ का एक स्कूल है, एक टेंथ तक स्कूल है, फर्स्ट से लेके टेंथ तक स्कूल है, वहाँ पे हमारी बुआ के लड़के का स्कूल है बेसिकली। तो उन्होंने कहा कि स्कूल में पढ़ाना है। मैंने कहा पहले तो मैंने कहा कि नहीं पढ़ाना है, फिर उन्होंने कहा कि पढ़ाओ, मतलब उन्हें पता था कि मैं अच्छा पढ़ाता हूँ। बेसिकली आशीष भैया उनका नाम है, हम आशीष भैया बोलते हैं, तो उन्हें पता था कि मैं अच्छा पढ़ाता हूँ, मैंने कोचिंग्स भी पढ़ाए हैं। तो उन्होंने कहा कि पढ़ाओ, ट्राई करो आके देखो कि कैसा लगता है, फिर बाद में अगर ना पढ़ाने का मन हो तो ना पढ़ाना, बस ट्राई करो। तो उन्होंने कहा, तो फिर मैं गया, पढ़ाने लगा वहाँ पे, तो सही लगा, मैंने पढ़ाया। एक साल तक मैंने वहाँ पर सिक्स से लेके टेंथ तक के बच्चों को साइंस और मैथ्स पढ़ाया। इंग्लिश भी पढ़ा देता था अगर इंग्लिश के टीचर नहीं आते थे कभी कभी, लेकिन मेरा मेन सब्जेक्ट जो था वो साइंस और मैथ्स था। लेकिन जब मैं पढ़ा रहा था तब भी जो अंदर का वो खालीपन था कि कुछ करना है, कुछ करना चाहिए, वो खालीपन हमेशा था। मतलब ऐसा नहीं लगता था कि ऐसे ही पूरा जीवन निकालना है, यही हमारी लाइफ है, यही हमारी जॉब है, तो वैसा नहीं लगता था। लगता था कि कुछ मिसिंग है, कुछ तो करना चाहिए। उसी बीच जब मैं स्कूल में पढ़ा रहा था तो सोशल मीडिया के थ्रू मैं अपने वाइफ से मिला। उस टाइम पे तो वाइफ नहीं थी, लेकिन आज के टाइम पे हैं वो वाइफ, और उनसे मिलके काफ़ी अच्छा लगा। काफ़ी मतलब जो माइंडसेट था काफ़ी सेम था, स्पिरिचुअलिटी में इंटरेस्ट, मैथ्स में इंटरेस्ट, साइंस में इंटरेस्ट, फिजिक्स में इंटरेस्ट, ये सारा इंटरेस्ट मिला, मतलब सेम मिला। और काफ़ी सारी चीज़ें गोल सिमिलर थे, कुछ अच्छा करना है, मतलब एक तरह से मतलब मुझे लगा कि ये तो मैं ही हूँ फीमेल वर्जन में, ठीक है, ऐसा लगा मुझे। तो हम लोग बात करने लगे, काफ़ी अच्छा लगा। और फिर उन्होंने मुझे पुश किया कुछ करने को, तो मुझे उन्होंने अपॉर्चुनिटीज़ दिखाई कि इंटरनेट के थ्रू बहुत सारी चीज़ें की जा सकती है, तुम ट्राई करो, कुछ तो करो, इंटरनेट में बहुत सारे लोग जॉब करते हैं। मैं पहले वैसे नहीं सोचता सोचता था कि इंटरनेट के थ्रू भी कुछ मिल सकता है, हालांकि मैं इंटरनेट यूज़ करता था लेकिन जॉब के बारे में उतना नहीं सोचा था। तो मेरा बस वही कन्वेंशनल तरीका था कि आईआईटी की जाएंगे, फिर बीटेक करेंगे, फिर वहाँ से जॉब मिलेगी, तो ये वाला रास्ता पता था। उन्होंने बताया कि नहीं, और भी चीज़ें होती हैं। तो मैंने सोचा अब क्या करें, तो मैंने सोचा थ्री डी मॉडलिंग करते हैं। थ्री डी मॉडलिंग इसलिए मैंने किया क्योंकि मेरा जो भाई है, मेरा छोटा भाई, उसका नाम आदर्श है, वो ऑलरेडी थ्री डी मॉडलिंग करता था। मैंने उसको मैंने ही इंट्रोड्यूस करवाया था थ्री डी मॉडलिंग के लिए। उसको मैंने coding भी सिखाई थी, उसको जब मुझे नहीं आती थी तब मैंने उसको ट्यूटोरियल्स प्रोवाइड किए थे। उसने भी सीखा था, लेकिन उसके पास भी कोई गाइडेंस नहीं थी कि आगे क्या करना है, कैसे इसमें जॉब मिलेगी या कुछ। उसको आती थी चीज़ें, लेकिन वो coding आती थी, सी लैंग्वेज, पाइथन, ये सारी चीज़ें आती थी, लेकिन उसको भी नहीं पता था कि आगे क्या करना है, बस उतना ही क्वेश्चन सॉल्व करके ख़त्म। तो वो थ्री डी मॉडलिंग कर रहा था, मॉडल्स बनाता था, तो मैंने सोचा चलो थ्री डी मॉडलिंग करते हैं, इससे कुछ होगा, कुछ मतलब आ, मतलब ऑनलाइन कुछ फ्रीलांसिंग कर लेंगे अपवर्क पे, फाइवर पे। तो मैंने थोड़ा बहुत फ्रीलांसिंग सीखा, ज़्यादा नहीं, बस फ्रीलांसिंग नहीं, थ्री डी मॉडलिंग बेसिकली ज़्यादा सीखा भी नहीं, बस मैंने अपवर्क पे अकाउंट बना लिया अपना कि आ, मैं एक फ्रीलांस थ्री डी डिज़ाइनर हूँ, थ्री डी मॉडल्स मैं बनाता हूँ। तो हमें एक यूएस से एक क्लाइंट मिली, एक क्लाइंट मिली, उन्होंने एक कार का डिज़ाइन बनवाया। कार का डिज़ाइन उस वो कहीं होगा पड़ा, उसका अगर मिलेगा तो लिंक मैं यूट्यूब पे डाल दूंगा। तो वो मैंने नहीं बनाया, मुझे आती नहीं थी, मैंने बस अकाउंट बना लिया था और मैंने लिख दिया था कि मैं हूँ। मुझे नहीं आता था, मेरे भाई को आता था, तो उसने बनाया। बेसिकली मैं बात करता था बीच में, दोनों के बीच में एक तरह से मीडिएटर था। लेकिन मैंने सोचा कि ऐसे ही कब तक काम चलेगा, मैं खुद ही सीखता हूँ। तो वो फर्स्ट प्रोजेक्ट तो मेरे भाई ने ही पूरा किया, बस मैं केवल बात करता था बीच में कि <laughs> ये करना ये करना है। उसने पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट किया और उससे मतलब सौ डॉलर्स मिले थे, सौ से ज़्यादा, सौ डेढ़ सौ डॉलर्स मिले थे। वो फर्स्ट हमारी जो ऑनलाइन के थ्रू इनकम थी वो थी। तो उसमें सब कुछ उसी ने किया था, बस मैंने बात किया था। फिर उसके बाद मैंने थ्री डी खुद सीखा और खुद से मॉडल्स बनाए, लेकिन मज़ा नहीं आ रहा था उसमें, कुछ मतलब फीलिंग नहीं आ रही थी कि यही करना है, यही एक हमारा <laughs> जो जीवन है इसी में बीतेगा। वो भी मतलब मैंने मॉडल्स बनाए फिर से एक, एक आध शायद उसी क्लाइंट का या किसी और क्लाइंट का एक आध फ्रीलांसिंग और प्रोजेक्ट मैंने खुद से भी किया, लेकिन आ, वही सौ डेढ़ सौ दो सौ डॉलर्स फिर उससे उसके थ्रू कमाया, लेकिन उसमें भी फीलिंग नहीं आई, बहुत सही नहीं लगा। फिर भी मैं थ्री डी मॉडलिंग सीखता था, यूट्यूब पे वीडियोस देखता था थ्री डी मॉडलिंग के। तो ऐसे ही एक दिन मैं थ्री डी मॉडलिंग का कोई वीडियो देख रहा था यूट्यूब पे, उसी बीच मुझे एक ऐड आता है। वो ऐड एक वेब डेवलपमेंट कोर्स का था और उस ऐड में एक लेडी बोल रही थी, कुछ बोल रही थी और उनके बोलने का तरीका मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि कैसे कैसे हम सीखेंगे, हर एक चीज़ कैसे कैसे कवर किया गया इस कोर्स के अंदर। तो मैंने सोचा कि चलो एक बार फिर से वेब डेवलपमेंट ट्राई करते हैं। मैंने वो कोर्स परचेज कर लिया और उस कोर्स की प्राइस मात्र पाँच सौ रुपये थी, तो मुझे ज़्यादा महंगा भी नहीं लगा। मैंने कोर्स परचेज कर लिया और ये दिन था 27 नवंबर 2020 और ये दिन मेरे लाइफ का टर्निंग पॉइंट था। उसके बाद से नो लुकिंग बैक था। इतने अच्छे से उन्होंने वेब डेवलपमेंट पढ़ाया, एकदम easy to understand, beginner friendly, हर एक चीज़ बहुत ही अच्छे से समझाया उन्होंने। और फिर उसके बाद मेरी लाइफ एकदम से समझ लो चेंज हो गई। मुझे वेब डेवलपमेंट के हर एक चीज़, हर एक कॉन्सेप्ट समझ में आने लगे, इंटरेस्ट आ गया और मैंने उनका पूरा कोर्स फॉलो किया। उसके अंदर H T M L, C S S, JavaScript, React और उन्होंने नोड जेएस भी उसमें कवर किया था। तो सारी चीज़ें मैंने फॉलो की और मैंने सी एस एस की बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस की। सी एस एस मेरा एकदम अच्छा हो गया, एकदम आराम से रिस्पॉन्सिव बनाने लगा। और सी एस एस सीखने के लिए अंजला यू ने तो सिखाया ही था, वो तो बहुत बेसिक था, और अच्छे से सी एस एस सीखने के लिए मैंने यूट्यूब पे केविन पाउल नाम का चैनल फॉलो किया। केविन पाउल बहुत ही अच्छे सी एस एस के टीचर हैं, अगर आपको भी सीखना है तो आप उनसे सीख सकते हैं, अगर इंग्लिश में सीखना है, और अगर हिंदी में सीखना है तो, तो मेरा चैनल है ही, तो वहाँ से मैंने सीखा। तो काफ़ी अच्छे से उन्होंने सिखाया सी एस एस, एकदम मेरा रिस्पॉन्सिवनेस में कोई प्रॉब्लम नहीं, बड़े ही आराम से कोई भी डिज़ाइन दे मैं आराम से बनाने लेने लगा। उसके बाद मैंने कई सारे प्रोजेक्ट्स बनाए सी एस एस का यूज़ करके। बेसिकली शुरुआत में मैंने सी एस एस पे ही फोकस किया, सी एस एस के कई सारे प्रोजेक्ट्स बनाए, मैंने प्रोजेक्ट्स को अपने इंस्टाग्राम पे शेयर किया और मैं फ्री कोड कैंप से उनका करिकुलम फॉलो कर रहा था, उसका सर्टिफिकेट मिला, उसको भी मैंने इंस्टाग्राम पे पोस्ट किया। तो मैं बस ऐसे ही प्रैक्टिस कर रहा था, मैं सीखने के मोड में ही था, मुझे कोई काम अभी जॉब के लिए आ, मेरा कोई गोल नहीं था। लेकिन इंस्टाग्राम पे एक डेवलपर का मैसेज आता है, एक एंगुलर डेवलपर था, उसने कहा कि सी एस एस आता है तुम्हें? मैंने बोला हाँ। उसने बोला कि कुछ डिज़ाइन दें तो बना लोगे? उन्होंने डिज़ाइन भेजा, मैंने कहा हाँ इसको बना लेंगे। उन्होंने कहा कितना लोगे एक डिज़ाइन बनाने का, कितना लोगे? तो मैंने कहा कि मैंने मन में सोचा कि मैं रोज़ तो ऐसे ही प्रोजेक्ट बनाता हूँ, ये ये तो मैं फ्री में कर सकता हूँ, लेकिन पूछ रहे हैं तो कुछ बोल देते हैं। तो मैंने बोला पाँच सौ रुपये लेंगे। उन्होंने बोला ठीक है ठीक है कर दो। उन्होंने भेज दिया मुझे प्रोजेक्ट क्या बनाना है वो सब बता दिया। ज़्यादा कुछ नहीं था, बस कुछ कार्ड्स थे, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन था, इसीलिए उनको थोड़ा सी एस एस कम आता था, इसीलिए मेरी हेल्प ली उन्होंने। तो वो करके मैंने उन्हें दे दिया और उन्होंने मुझे एक दूसरा प्रोजेक्ट दे दिया फिर। तो मैंने दोनों प्रोजेक्ट कर दिया, दोनों ही सिंपल प्रोजेक्ट थे, लगभग दो दो दिन में, चार दिन में प्रोजेक्ट कर दिया। और उन्होंने मुझे एक हज़ार रुपये दिया, क्योंकि एक प्रोजेक्ट की पाँच सौ पाँच सौ रुपये की बात हुई थी, एक हज़ार दिया, चार दिन में एक हज़ार रुपये कमा लिया मैंने। ये मेरा फर्स्ट एक फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट बोल सकते हैं, जो कि मैंने रीच आउट नहीं किया था, उन्होंने ही रीच आउट किया था इंस्टाग्राम के थ्रू। तो इसीलिए अगर आप कुछ सीख रहे हैं तो आप इंस्टाग्राम पे, लिंक्डइन पे, इन सब पे एक्टिव रहिए और अपना क्वालिटी, जो क्वालिटी काम है वो पोस्ट करिए। कुछ भी नहीं कि कुछ भी बना रहे हैं, कुछ भी शेयर कर रहे हैं, काम जो है वो अच्छे से करिए और शेयर करिए। तो ये मेरा फर्स्ट फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट था, तो मुझे लगा कि अच्छा मुझे आने लगा है, फ्रीलांसिंग भर का आने लगा है। तो मैं सारे जो सोशल मीडिया ग्रुप्स होते हैं, डिस्कॉर्ड में जो यूट्यूबर्स होते हैं उनके डिस्कॉर्ड में, टेलीग्राम में, व्हाट्सएप ग्रुप में, सब में मैं एक्टिव हो गया। फिर एक किसी डिस्कॉर्ड में किसी ने मैसेज किया कि कोई फ्रंट एंड डेवलपर है क्या, उसकी ज़रूरत है। तो मैंने कहा, मैंने मैसेज किया उन्हें कि हाँ मुझे आता है। तो उन्होंने मुझे मतलब हायर किया, मतलब उन्होंने मुझे कुछ प्रोजेक्ट्स दिए, काम करवाए। वहाँ से मैंने पाँच छः हज़ार रुपये कमाए। बहुत ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट्स नहीं थे, छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स ही थे। तो वहाँ पे पाँच छः हज़ार रुपये उससे मिले। और फिर उसके बाद में एक और एक और बेसिकली स्टार्टअप के लिए मैंने एक प्रोजेक्ट किया, उसके लिए भी चार पाँच हज़ार रुपये मिले। तो जब मुझे चार पाँच हज़ार रुपये मिलने लगे वेब डेवलपमेंट से, तो मैंने सोचा कि ये बैंगलोर चलते हैं। थोड़ा कॉन्फिडेंस आया अंदर कि कुछ इससे पैसा भी मिल रहा है और मुझे अच्छा भी लग रहा है, तो कॉन्फिडेंस आ गया, चलो चलते हैं बैंगलोर और वहाँ पे जॉब मिलेगी, इसकी कुछ मिलेगा। तो मैं आ गया, मतलब कोई जॉब अब नहीं थी, बस ऐसे ही आ गया। एक दो फ्रीलांसिंग के प्रोजेक्ट किया, फिर इधर आ गया बैंगलोर। तो यहाँ आके मैंने इंटर्नशिप्स पे अप्लाई करना शुरू किया। मैंने सोचा इंटर्नशिप ही मिलेगी और क्या मिलेगा अभी इतने नॉलेज में। तो इंटर्नशिप पे मैंने काफ़ी जगह पे अप्लाई किया। एक जगह से, कई जगह से कॉल आया बेसिकली एक जगह से कॉल आया, उन्होंने कहा कि हमने इंटर्नशिप के लिए तो ओपनिंग किया है, लेकिन हमें कोई फ्रीलांसर चाहिए। आप अगर फ्रीलांसिंग करोगे तो आप हमारे लिए काम कर सकते हो बेसिकली। उनकी कोई टीम नहीं थी ज़्यादा, एक प्रोजेक्ट था उन्होंने बनवाया था किसी डेवलपर से, तो प्रोजेक्ट सही था लेकिन वो रिस्पॉन्सिव नहीं था। तो उन्होंने कहा कि आप रिस्पॉन्सिव बना पाओगे, हमें कोई ऐसा चाहिए जो सी एस एस का अच्छा जानकार हो। तो मुझे सी एस एस अच्छे से आती थी, मैंने रिस्पॉन्सिव भी काफ़ी बनाया था। उन्होंने बोला हाँ कर लेंगे। तो मैंने तो उन्होंने पूछा कितना घंटे का कितना लोगे, तो मैंने कहा घंटे का पाँच सौ लेंगे, मतलब <laughs> घंटे का पाँच सौ। उन्होंने कहा नहीं ये बहुत ज़्यादा है। तो उन्होंने कहा कि हम दो सौ रुपये दे सकते हैं। मैं मन में सोच रहा था दो सौ रुपये घंटे का तो वैसे काफ़ी अच्छा है, मतलब दिन में आठ घंटे किया काम तो आठ दिन सोलह सौ रुपये हो गया। तो उन्होंने <laughs> कहा कि हम दो सौ दे सकते हैं। मैंने बोला कि ठीक है, मतलब कर देंगे काम, कोई बात नहीं, आप आप पहली बार बोल रहे हैं तो कर देंगे, मतलब अंदर से तो खुशी था। तो उन्होंने दो सौ रुपये घंटे पे डिसाइड किया और उनकी वेबसाइट पे मैंने काम करना शुरू किया। हालांकि मैं बैंगलोर आ गया था उस टाइम पे, तो जॉब नहीं थी, फ्रीलांसिंग का ही काम था वो। तो मैंने एक महीना लगभग 28 या 20-25 दिन, 25 से 28 दिन तक काम किया मैंने उस पर। और फाइनली उन्होंने पेमेंट किया जब, तो वो अच्छा पेमेंट था, मतलब लगभग सौ घंटे से ज़्यादा काम किया था, तो अराउंड थर्टी थाउजेंड रुपये उन्होंने पे किया। तो और भी अच्छा लगा, कॉन्फिडेंस आया कि ये तो मेरे मनपसंद का काम जो मैं फ्री में कर सकता हूँ, उसके लिए पैसे मिल रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। ये फ्रीलांसिंग वाला प्रोजेक्ट तो अब ख़त्म हो गया था। अब मैं फिर से इंटर्नशिप पे अप्लाई करने लगा और मैंने किया कई सारे जगहों पे, कम से कम दिन के बीस पच्चीस जगह पे अप्लाई करता था। तो कॉल आने लगे, एक दो कॉल आए और इंटरव्यू मेरा शेड्यूल हुआ। इंटरव्यू में उन्होंने पूछा कि is JavaScript single threaded multi threaded, ऐसा कुछ पूछा। अब ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं था कोर्स में, ऐसा बताया ही नहीं था एंजेला ने। मैंने कहा है <laughs> ये क्या है, ठीक है। उन्होंने कहा कि मैंने ऐसे ही बोल दिया अंदाजे से, सिंगल थ्रेडेड शायद सुना था कहीं पे किसी वीडियो में, तो मैंने बोल दिया कि सिंगल थ्रेडेड। बोले इसका क्या मतलब है? मैंने कहा अब इसका मतलब भी बताना पड़ेगा। <laughs> मैंने बोला ये सब नहीं पता है। फिर और भी एक दो क्वेश्चंस पूछे उन्होंने, थोड़ा JavaScript के कोर कॉन्सेप्ट्स, तो मुझे कुछ आता ही नहीं था। मैंने कहा कि अरे ये क्या पढ़ा मैंने, मैंने पूरा कोर्स फॉलो किया है एंजेला you से, तो मुझे आता ही नहीं है। तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे तो JavaScript आती ही नहीं है, सी एस एस आ गई है, JavaScript आती ही नहीं है, बस थोड़ी बहुत चीज़ें आती हैं, if else, for loop और फंक्शंस, लेकिन अच्छे से नहीं आती है JavaScript। तो फिर अब मैं क्या करूं? तो फिर आ, मैं एक मैंने उनका कोल्ट स्टील का कोर्स परचेज किया यूट्यूब पे ही, यूट्यूब नहीं यूडमी पर ही उनका एक कोर्स है, जैसे एंजेला यू का कोर्स है फुल स्टैक का, वैसे ही कोल्ट स्टील नाम के एक इंस्ट्रक्टर हैं, उनका कोर्स है, उनका मैंने परचेज किया और उनका मैंने जावा स्क्रिप्ट सेक्शन देखा। उसमें से सी एस एस नहीं देखा क्योंकि आता था मुझे, H T M L C S S सब कुछ नहीं देखा, मुझे आता था ऑलरेडी, तो मैंने केवल जावा स्क्रिप्ट का सेक्शन मैंने देखा और उनका जो जावा स्क्रिप्ट था काफ़ी अच्छा था एंजेला यू के कंपैरिजन में। उनका जावा स्क्रिप्ट काफ़ी ज़्यादा डिटेल था, बड़ा था और थोड़ा ज़्यादा अच्छे से समझाए थे वो। तो मुझे वहाँ से जावा स्क्रिप्ट में थोड़ी अच्छी से नॉलेज हो गई, ज़्यादा ज़्यादा पूरा होल एक पिक्चर समझ आ गई, फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए। लेकिन फिर भी मैं इंटरव्यूज़ नहीं निकाल पा रहा था, जावा स्क्रिप्ट में मैं फंस जा रहा था। लोग क्लोजर्स पूछ रहे थे, हायर ऑर्डर फंक्शन पूछ रहे थे और स्कोप्स पूछ रहे थे, मतलब कैसे काम करता है, लेक्सिकल स्कोप ये सब क्या होता है, एसिंक्रोनस सिंक्रोनस कोड कैसे चल रहा है, call back queue, event loop, इस तरह के क्वेश्चंस इंटर्न से पूछते हैं। ठीक है, तो तो फिर भी नहीं हो रहा था। तो जब मैं कोल्ट स्टील का जब जावास्क्रिप्ट कोर्स में फॉलो कर रहा था तो यहाँ पे जब मैं बेंगलोर में आया तो एक मेरा दोस्त बना था, उसने मुझे काफ़ी हेल्प की यहाँ बेंगलोर में सेटल होने में, रहने में। वो भी आज जॉब कर रहा है, उसका नाम गौतम है, तो वो भी फ्रंट एंड में जॉब कर रहा है। जब हम लोग मिले थे तो साथ में सीख ही रहे थे, तो मैं उसकी हेल्प करता था काफ़ी। उसने यहाँ पे मुझे बेंगलोर में सेटल होने में हेल्प की, वो बेंगलोर का ही है। उसने एक कोर्स मुझे भेजा अक्षय सैनी का, नमस्ते जावास्क्रिप्ट। तो उस टाइम पे मैं रेडी नहीं था वो कोर्स देखने के लिए। मैंने देखा कि कुछ तो पढ़ा रहे हैं ये, लेकिन ये सब सर के ऊपर जा रहा है कि उस टाइम पे मैंने एंजेला यू का किया था और मुझे समझ नहीं आ रहा था ये क्या पढ़ा रहे हैं, सब फालतू पढ़ा रहे हैं। मैंने कहा ये ख़राब कोर्स है, ये बहुत ही अच्छा कोर्स नहीं है। तो मैंने उसको देखा ही नहीं। फिर मैंने कोल्ट स्टील से पढ़ा जावास्क्रिप्ट। जब मेरी जावास्क्रिप्ट अच्छी हो गई तो फिर मैंने उसको दोबारा देखा। जब दोबारा देखा तो आँख खुल गई एकदम से, एकदम <laughs> जावास्क्रिप्ट एकदम मस्त लगने लगी, सब कुछ समझ में आ गया। उन्होंने बहुत ही अच्छे से, अक्षय सैनी ने नमस्ते जावास्क्रिप्ट सीरीज़ के अंदर बहुत ही अच्छे से उन्होंने समझाया है जावास्क्रिप्ट कैसे बिहाइंड द सीन्स काम करती है, सब कुछ समझ में आने लगा। और मैंने सोचा कि आ, मतलब और भी कोई एडवांस कोर्स करते हैं, कोई मैंने यूट्यूब से, यूट्यूब नहीं फिर से यूडमी से कोर्स, एडवांस कोर्स परचेज किया जावास्क्रिप्ट का, लेकिन उस एडवांस कोर्स में भी ज़्यादा कुछ नहीं था जो अक्षय सैनी ने ऑलरेडी पढ़ाया था नमस्ते जावास्क्रिप्ट में, वही सारी चीज़ें वहाँ पे भी थी। तो बेसिकली मेरा दो बार समझ लो रिपीट हो गया। तो जो भी एडवांस कॉन्सेप्ट थे, बिहाइंड द सीन्स कैसे काम करती है जावास्क्रिप्ट, अक्षय सैनी के कारण और नमस्ते जावास्क्रिप्ट के कारण मेरा जावास्क्रिप्ट बहुत ही अच्छा हो गया। मैं जितना उन्होंने सिखाया था उससे ज़्यादा मैं उनके डेव टूल्स में जाके खोद के समझ के खुद ही समझने लगा जावास्क्रिप्ट। उन्होंने समझा दिया डेव टूल्स कैसे यूज़ करना है तो इफेक्टिवली। उसके बाद मैं खुद से ही करने लगा, खुद से ही एक्सप्लोर किया, खुद से ही डेप्थ में समझा जावास्क्रिप्ट को।
उसके बाद मेरा जो इंटरव्यू है वो अच्छा जाने लगा और मेरा एक स्टार्टअप में सिलेक्शन हुआ। एक हाँ तो सिलेक्शन कैसे हुआ ये भी बता देता हूँ। मेरे रिज्यूमे में मैं अपना एजुकेशन क्या ही मेंशन करता, एजुकेशन तो था ही नहीं कुछ। तो एक सबसे नीचे सेक्शन में मैंने ये मेंशन किया था एजुकेशन के अंदर self taught, यूडेमी, यूट्यूब और कोर्सेरा। बस कोर्सेरा से मैंने भी आ, कुछ कोर्सेज देखे थे, हालांकि वेब डेवलपमेंट के नहीं, एंड्रॉयड के देखे थे कभी। तो बस यही सब आ, मैंने मेंशन कर दिया था, self taught, YouTube, Udemy, Coursera, बस इतना ही मेंशन किया था। फ्री कोड कैंप भी शायद मेंशन किया था, याद नहीं है। तो यही मैंने मेंशन किया था। तो जब इंटरव्यूअर्स जो कॉल करते थे, एचआर का कॉल या इंटरव्यूअर्स का कॉल जब आता था, तो सबसे पहले उनका क्वेश्चन यही रहता था कि ग्रेजुएशन कब किया आपने और किस फील्ड में किया। तो मैं ये बोलता था कि मैंने ग्रेजुएशन नहीं किया है, मैंने टेंथ के बाद आ, मैंने coding सीखा और इसी में इंटरेस्ट था, तो मैं टेंथ के बाद मैं वेब डेवलपमेंट कर रहा हूँ और फ्रीलांसिंग कर रहा हूँ। और मेरे ये कुछ फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट्स हैं जो कि मैंने रिज्यूमे के अंदर, तो रिज्यूमे के अंदर मैंने अपने ओरिजिनल फ्रीलांसिंग के प्रोजेक्ट्स ऐड किए थे, जो दो तीन प्रोजेक्ट्स किए थे ना, वो सारे प्रोजेक्ट्स थे, और एक दो पर्सनल प्रोजेक्ट, बस एक या दो ऐसे पर्सनल प्रोजेक्ट थे। तो रिज्यूमे के अंदर भी, और मैंने एक पोर्टफोलियो भी बनाया था, वो पोर्टफोलियो काफ़ी अच्छा है, आज भी है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके देख लेना। तो anurag singh bam dot com नाम का मैंने डोमेन लिया था और उस पर अपना, मैंने अपना पोर्टफोलियो होस्ट किया था। तो उसके ऊपर भी मैंने अपने जो भी फ्रीलांसिंग के प्रोजेक्ट्स थे उसको रखे थे। तो मैंने बोला था कि मैं मतलब इंटरव्यूअर को ये बोलता था कि मैंने टेंथ के बाद वेब डेवलपमेंट सीखा, coding सीखी और मैं फ्रीलांसिंग कर रहा हूँ, ठीक है, मैं फ्रीलांसिंग करता हूँ, ये मेरे कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, ठीक है। तो वो बोलते थे ठीक है कोई बात नहीं, आ, हमें स्किल से फ़र्क पड़ता है, हमें degree से उतना फ़र्क नहीं पड़ता है। और टू my surprise मैंने लगभग 20 इंटरव्यूअर से, 20 एचआर से बात किया, जिसमें से केवल एक ने बोला था कि हमें कोई बीटेक वाला चाहिए, sorry we can not proceed with you, ठीक है, वो degree वाला सुन के। तो बाकी सब लोगों ने बोला कि हमें स्किल से फ़र्क पड़ता है, हमें degree से नहीं फ़र्क पड़ता है। अब ये मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, आ, पता नहीं सबके साथ ऐसा होता है कि नहीं। तो मुझे लगता है कि मेरे जो प्रोजेक्ट्स थे, मेरे जो फ्रीलांसिंग के काम थे वो अच्छे थे, मेरा मेरा पोर्टफोलियो अच्छा था। वो देखने के बाद वो लोग बोल रहे थे कि ये अच्छा काम कर रहा है तो चलो कोई बात नहीं, degree से फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप केवल सीधा ऐसे ही चले जाएंगे, बोलेंगे आता है हमें, बस केवल बोलने से कुछ नहीं होता, आपको दिखाना पड़ता है काम। तो हो सकता है आपके साथ ऐसा ना हो। अगर आपका पोर्टफोलियो स्ट्रांग है, आपका रिज्यूमे स्ट्रांग है, प्रोजेक्ट्स अच्छे हैं, और अगर फ्रीलांसिंग के प्रोजेक्ट्स हैं तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं आपके सेलेक्ट सिलेक्शन होने के। तो मुझे लगता है इसी कारण से वो बोल रहे थे कि इस बंदे को आता है, इसने काम किया है, तो हमें degree से फ़र्क नहीं पड़ता, हमें स्किल से फ़र्क पड़ता है, और आपको आती है अगर तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आप इंटरव्यू दो। तो इंटरव्यू शेड्यूल हुआ और मैंने कई सारे इंटरव्यूज़ दिए।
कुछ दो तीन जगहों पे सिलेक्शन हुआ और एक कंपनी थी जिसका नाम था डिजिट इंश्योरेंस, उसका भी उसका भी इंटरव्यू हुआ और मैंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। लगभग 80-90 परसेंट क्वेश्चंस मैंने आंसर किए, मेनली JavaScript के ऊपर ही था, थोड़ा बहुत सीएसएस था। तो आ, मैंने आंसर किया और वहाँ पे मेरा सिलेक्शन हुआ, ठीक है। और भी कंपनीज में हुआ था, डिजिट में भी हुआ, लेकिन डिजिट मुझे काफ़ी अच्छी कंपनी लगी। उसके जो ब्रांड एम्बेसडर थे विराट कोहली थे, तो उनको देख के काफ़ी अच्छा लगा और बड़ी कंपनी थी, अच्छी कंपनी थी, प्रोडक्ट बेस्ड थी। तो मैंने वहाँ पे ज्वाइन करने के लिए डिसाइड किया और मैं अपनी फर्स्ट कंपनी का फर्स्ट इंटरव्यूअर का जिससे सिलेक्शन हुआ, मैं बहुत ही थैंकफुल हूँ क्योंकि उन्होंने मेरे स्किल को वैल्यू किया और उन्होंने मुझे चांस दिया। मैंने 22 जुलाई 2021 को डिजिट इंश्योरेंस ज्वाइन किया और मेरी पोजीशन वहाँ पे थी Software Engineer की। और <laughs> जब ये पोजीशन मिली, जब वहाँ पे मैं गया, तो फिर उसके बाद कोई खुशी का ठिकाना नहीं था। जो मेरे पापा ने बोला था कि Software Engineer बनना, मैं वो बन गया था। जो बीटेक से बीटेक एमटेक करके लोग या बीसीएमसीए करके लोग जो आ रहे थे, वो मेरे ही बगल बैठ रहे थे, मेरे ही साथ काम कर रहे थे और सैलरी वाइज भी कोई डिफरेंस नहीं था, सेम सैलरी थी, जितना उनकी होती है उतनी मेरी थी। तो सेम रिस्पेक्ट है, सब कुछ है। और मुझे थोड़ा ज़्यादा ही रिस्पेक्ट कर रहे थे लोग क्योंकि मैंने खुद से ही सीखा था। वहाँ पे सबको पता था कि ये बंदा मतलब खुद से ही सीखा है, टेंथ के बाद ही पढ़ा है। तो डिजिट के अंदर मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा था, काफ़ी अच्छी टीम थी, काफ़ी फ्रेंडली टीम थी, काफ़ी अच्छे और सपोर्टिव मैनेजर थे। मुझे डिजिट के अंदर कभी भी कोई पॉलिटिक्स जैसा कुछ नहीं फेस करना पड़ा। मैं अपना काम करता था, मुझे मेरी जो जॉब थी उसके अंदर मैं एच और सी एस एस और JavaScript, मतलब बेसिकली मेनली सी एस एस और JavaScript के ऊपर ही काम था मेरा। तो दो साल मैंने केवल सी एस एस और JavaScript के, के ऊपर काम किया। इसके वजह से मेरी जो JavaScript और सी एस एस वो और भी स्ट्रांग हो गई। तो जो कोर टेक्नोलॉजीज थी ना वो और भी स्ट्रांग होती चली गई, होती चली गई। और मुझे अपना काम इतना अच्छे से आता था, मुझे JavaScript सी एस एस इतना अच्छे से आता था कि दो साल मैंने काम किया और कभी भी किसी सीनियर से हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। जो भी समस्या आती थी, जो भी प्रॉब्लम आती थी, मैं खुद से ही फिगर आउट कर लेता था। जो भी अगर कोई बैकएंड की समस्या है, किसी और टेक्नोलॉजी से समस्या है, किससे रिलेटेड समस्या है, तो हो सकता है मुझे दूसरे से हेल्प लेने की ज़रूरत पड़े। मुझे अपने काम के लिए किसी से हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो अगर आपका फंडामेंटल कॉन्सेप्ट क्लियर होता है तो आप खुद से ही प्रॉब्लम सॉल्व कर लेते हैं, आपको खुद से ही पता होता है कि क्या दिक्कत है। तो जब आप ऐसे रहेंगे ना तो आप कंपनी के अंदर आपका एक रिस्पेक्ट होता है, एक एक अच्छा वो होता है। लोग आपसे आके पूछते हैं। लोगों को लगता था कि मैं बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस हूँ, तो वहाँ पे जो भी लोग थे आके मुझसे पूछते थे। कोई भी JavaScript CSS की प्रॉब्लम आती थी मुझसे ही पूछते थे, जबकि मैं पहली जॉब पहली बार कर रहा हूँ, उन्हीं की उनसे भी कम जूनियर हूँ, मतलब उनसे भी आ, कम एक्सपीरियंस है मुझे।
फिर भी आके पूछते थे और मैं उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व कर देता था क्योंकि मेरे फंडामेंटल कॉन्सेप्ट क्लियर थे, मेरे C S S JavaScript clear थी। इसी वजह से मुझे दो साल में कोई दिक्कत नहीं फेस करनी पड़ी क्योंकि मेरा काम हमेशा चंगा रहता था। <laughs> मैं चार पाँच घंटे में अपना पूरा काम कर लेते था, उसके बाद में जो कुछ भी मुझे करना है, सीखना है, वो करता था। फिर पाँच बजे के बाद मैं टेबल टेनिस खेलने लगता था। पाँच, साढ़े पाँच बजे के बाद मैं चला जाता था टीटी खेलने और एक साल तक हमने खूब टीटी खेला है, मतलब दो दो तीन तीन घंटे मतलब खूब टीटी खेला और मेरा टीटी भी काफ़ी अच्छा हो गया था और किसी को कोई दिक्कत ही नहीं है क्योंकि मेरा काम रेडी रहता है, मतलब काम जो भी दिया गया है वो मैं काम करके रखता हूँ। तो जब आपको चीज़ें आती हैं अच्छे से तो आपको आ, आपका काम बहुत ही फास्ट होता है, आप अटकते नहीं हैं कहीं भी, कोई भी दिक्कत आएगी आपको पता चल जाएगा कि ये दिक्कत है। तो बहुत ही कम, ऐसा कम क्या मुझे याद ही नहीं है कि कभी मैं अटका था किसी प्रॉब्लम पे एक से ज़्यादा दिन, मतलब एक दिन भी नहीं, मतलब तुरंत ही प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। गूगल का, चैट जीपीटी का यूज़ करना अच्छे से आना चाहिए। तो अभी तो चैट जीपीटी आ गया है, पहले चैट जीपीटी नहीं था, केवल गूगल था। गूगल पे भी 95% प्रॉब्लम्स मिल जाती हैं, अगर आपको गूगल करना आता है तो मिल जाएगी सारी प्रॉब्लम्स। डिजिट के अंदर सब कुछ सही चल रहा था, एकदम काम बढ़िया था, कोई दिक्कत नहीं थी। एक साल हो गया था, फिर मैंने सोचा कि चलो अब यूट्यूब स्टार्ट करते हैं। यूट्यूब पे हमेशा से मन था कि यूट्यूब पे करना है, कुछ पढ़ाना है। हालांकि एक चीज़ मैंने मिस कर दिया, मैंने, ये मेरा पहला यूट्यूब चैनल नहीं है, एक मेरा और यूट्यूब चैनल था जिस पे मैं, मैं जब कुछ नहीं करता था 2019 या 18 में, उस टाइम पे शायद 2019 या 20 में, उस टाइम पे मैंने मैथ पढ़ाना शुरू किया था यूट्यूब पे। एक चैनल है, उसका कोई वीडियो अगर होगा तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। हालांकि सारे वीडियोस मैंने अनलिस्ट या प्राइवेट कर दिए हैं अभी, तो देखूंगा अगर अच्छा होगा तो शेयर कर दूंगा उसका लिंक। तो मैंने एक बार यूट्यूब चैनल बनाना पहले भी ट्राई किया था, तो ये फर्स्ट टाइम नहीं है मेरा यूट्यूब, ठीक है। दो तीन वीडियोस बना के फिर motivation खत्म हो गया था, बंद कर दिया था, क्योंकि अंदर से खोखला था ना उस टाइम पे, कुछ था ही नहीं, मतलब खुद खुद कुछ किया ही नहीं है, मैं दूसरों को क्या पढ़ाऊंगा। तो अंदर से वो कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा था। भले ही मुझे टॉपिक्स आते थे, मुझे मैथ्स आता था, लेकिन अंदर से खोखलापन था। तो इसीलिए उस टाइम पे यूट्यूब चला नहीं, बंद हो गया मेरा यूट्यूब। मतलब बंद किया मैंने खुद ही, अपलोड करना ही बंद कर दिया, दो तीन वीडियो डाल के बंद कर दिया था। तो फिर मैंने, मतलब मेरे मन में हमेशा से ही था कि यूट्यूब पे कुछ करना है, पढ़ाना है, लोगों की हेल्प करनी है। तो अब सब कुछ सेटल था, कंपनी में भी काम कर रहा था, एक साल भी हो गया था, एक साल का एक्सपीरियंस हो गया था। मैंने सोचा कि अब यूट्यूब स्टार्ट करते हैं और वेब डेवलपमेंट सिखाते हैं, फ्रंट एंड डेवलपमेंट सिखाते हैं, जो मुझे आता है वही मैं सिखाऊंगा। तो स्टार्ट किया मैंने सितंबर, चार सितंबर 2022 को मैंने पहली वीडियो अपलोड की और फिर 10 सितंबर 2022 को मैंने अपना front end boot camp start किया।
और पढ़ाना शुरू किया मैंने, काफ़ी अच्छे से मैंने कवर किया चीज़ों को, जो भी मुझे आता था, मुझे जो एक साल का कंपनी का एक्सपीरियंस था, अलग अलग कोर्सेज से मैंने सीखा था, वो सारी चीज़ें मैंने पढ़ाई, सी एस एस पढ़ाया, JavaScript पढ़ाया। और फिर बीच में ही सब कुछ सही चल रहा था, यूट्यूब भी ग्रो कर रहा था अपनी स्पीड से नॉर्मली। फिर बीच में हमने शादी भी की। अगर आप देखेंगे JavaScript के कुछ वीडियो सेट टाइम आउट और उस पर्टिकुलर टाइम के वीडियोस में, तो आपको मेरे हाथ में मेहंदी लगी, लगी हुई दिखेगी। तो उस टाइम पे बीच में ही जब JavaScript का प्रोजेक्ट मतलब वीडियोस चल रहे थे, प्लेलिस्ट चल रही थी, तभी बीच में हमने शादी की और हम यहाँ पे सेटल हो गए बैंगलोर के अंदर। और फिर काफ़ी सही चल रहा था, यूट्यूब भी चल रहा था, डिजिट के अंदर काम भी चल रहा था। अब दो साल होने को थे, लगभग 2023 आ चुका था। 2023 के अंदर आ, मतलब दो साल होने को थे डिजिट के अंदर और आ, थोड़ा सा काम मुझे बोरिंग लगने लगा था, जो ऑफिस का काम था, क्योंकि वही H T M L, C S S और JavaScript था, उसी के ऊपर मैं काम करता था। तो थोड़ा एक बार एक टाइम के बाद मतलब कुछ ज़्यादा नया नहीं बचा था, लगभग सेम काम करना रहता था रोज़। तो मेरी जो कंपनी है उसमें रिएक्ट नहीं, जो डिजिट इंश्योरेंस कंपनी थी वहाँ पे एंगुलर यूज़ होता था। तो मैंने कहा कि एंगुलर के कुछ प्रोजेक्ट्स दीजिए हमें, हम एंगुलर सीख लेंगे। तो मैंने सीखा एंगुलर। एंगुलर में आ, मैंने सीखने के बाद मैंने कुछ एंगुलर के प्रोजेक्ट्स लिए। प्रोजेक्ट्स क्या मतलब छोटे मोटे फीचर फीचर एडिशन, बग्स, ये सब कुछ मैंने आ, मतलब किया, दो तीन आ, काम किए। लेकिन फिर भी एंगुलर के मुझे रेगुलर प्रोजेक्ट्स नहीं मिल रहे थे। मुझे मेनली सी एस एस और JavaScript के ही प्रोजेक्ट मिल रहे थे, जिसका मैंने दो साल काम कर लिया था और थोड़ा बोरिंग लगने लगा था अब। तो आ, मतलब वहाँ पे एंगुलर का प्रोजेक्ट नहीं मिला, तो मैंने सोचा कि अब कहीं और ट्राई करते हैं, बाहर कहीं अगर मिलेगा तो ठीक रहेगा, यहाँ पे रिएक्ट में मैं काम कर सकूँ, क्योंकि रिएक्ट मेरा फेवरेट फ्रेमवर्क था और रिएक्ट मैंने अच्छे से सीखा था। तो मैंने वेल फाउंड के ऊपर, जिसका नाम पहले एंजल लिस्ट था, उसके ऊपर मैंने अपनी प्रोफाइल बनाई और बस मैंने अपना एक्सपीरियंस, अपने डिटेल्स, अपनी जो भी था वो सारा मेंशन किया वेल फाउंड के ऊपर। फिर वहीं से मुझे उधर से ही मैसेज आया कि आप क्या अभी जॉब के लिए अवेलेबल हैं, ओपन हैं? तो मैंने बोला हाँ ठीक है, मैं ओपन हूँ। और वहाँ पे मेरा रिज्यूमे भी था, उन्होंने रिज्यूमे भी वहाँ से मिल गया। तो बेसिकली ये यूके बेस्ड एक कंपनी थी, वहाँ से एक यूके के ही बंदे ने मुझे रीच आउट किया था। तो मैंने बोला कि हाँ मैं अवेलेबल हूँ। उन्होंने बोला नोटिस पीरियड तुमने थर्टी डेज़ अपने रिज्यूमे में मेंशन किया है, तो नोटिस पीरियड थर्टी डेज़ है। मैंने बोला नहीं, तीस तीस दिन नहीं, तीन महीने है। तो उन्होंने बोला तो फिर तीस दिन क्यों मेंशन किया? मैंने बोला तो कॉल नहीं आएगा, अगर अगर नाइन्टी डेज़ मेंशन कर देंगे तीन महीने तो कॉल ही नहीं आएगा, आप रीच आउट ही नहीं करेंगे, इसलिए ऐसे मेंशन कर दिया मैंने। तो वो हंसने लगे और बोला ठीक है कोई बात नहीं, चलो इंटरव्यू करते हैं तुम्हारा।
उसके बाद में देखेंगे, वेट कर लेंगे या जो भी होगा देखा जाएगा। तो उन्होंने इंटरव्यू शेड्यूल किया, JavaScript का, React का दो अलग अलग राउंड हुआ, काफ़ी अच्छे से क्वेश्चंस पूछे गए, डेप्थ में लेके गया, मुझे काफ़ी अच्छा लगा इंटरव्यू। मैंने भी अच्छे से परफॉर्म किया, 90 परसेंट क्वेश्चंस का आंसर किया मैंने और मेरा सिलेक्शन यहाँ पे हो गया। फिर मैंने अपनी पुरानी कंपनी में अपना रिजेक्शन क्या बोलते हैं, रिज़ाइन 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 कर दिया, अपना रिजिग्नेशन लेटर डाल दिया अपना। फिर तीन महीने के बाद मैंने अपनी करंट कंपनी ज्वाइन कर ली जिसका नाम है डील्स प्लस। अभी मैं यहाँ पे काम करता हूँ आज भी, और ये हमारी जो कंपनी है कम्प्लीटली रिमोट है। तो अभी भी मैं बैंगलोर में ही हूँ, वहीं पे सेटल्ड हूँ और सब कुछ सही चल रहा है, लाइफ अच्छी है। यूट्यूब पे भी अच्छे अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, अच्छा प्यार मिल रहा है लोगों को, कोर्सेज अच्छे लग रहे हैं और आ, मतलब सब कुछ सही है। बस एक ही आ, वही क्या बोलते हैं मलाल है कि अगर पापा होते आज तो उन्हें अच्छा लगता कि मैंने किया कुछ अपने दम पे कर लिया और जो उनका सपना था वो अचीव किया और जितना एक टाइम पे ड्रीम होता था कमाना उतना कमा रहे हैं, मतलब सही है, सेटल्ड हैं अच्छे से, जैसे कोई भी Software engineer कमाता है, रहता है, वैसे ही रह रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अभी भी काफ़ी चीज़ करना है। जैसे मैं पढ़ना चाहता था लेकिन मुझे रिसोर्सेस नहीं मिले, मुझे कोई अच्छा टीचर नहीं मिला, जिसके कारण मेरा काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट हो गया। एक टाइम पे अच्छा टीचर मिला तो फिर मैं पढ़ पाया। तो मेरा ये मानना है कि लगभग हर एक बच्चा पढ़ना चाहता है, बेसिकली ज़्यादातर बच्चे पढ़ना चाहते हैं, कुछ को छोड़ दें तो सभी बच्चे पढ़ना चाहते हैं। अगर वो पढ़ नहीं पाते हैं तो मेनली रिसोर्सेज की कमी होती है, अच्छे टीचर की कमी होती है। तो मेरा यही गोल है कि अगर कोई भी बच्चा वेब डेवलपमेंट सीखना चाहता है तो उसको रिसोर्सेज की कमी ना महसूस हो, उसको सीखने को आराम से मिल जाए, अच्छे से डेप्थ में, डिटेल में। जैसे दो प्लस दो चार होता है, जब इसमें हमें कोई डाउट नहीं होता है ना, तो ऐसे ही कोई अगर वेब डेवलपमेंट सिखा दे उतना ही क्लियर हो जाए जितना दो प्लस दो चार होता है। तो उस तरह से जब क्लैरिटी आती है तभी आप कुछ कर पाते हैं। तो वो क्लैरिटी ज़रूरी है और एक अच्छे टीचर की प्रेजेंस होना ज़रूरी है, अच्छे कोर्स की प्रेजेंस होना ज़रूरी है। इसीलिए मैंने अपना फ्रंट एंड का पूरा कोर्स बनाया है। 148, 145 आवर्स का वो कोर्स है, लंबा कोर्स है, टाइम लगेगा अगर आप फॉलो करते हैं तो टाइम लगेगा, छः से आठ महीना भी लग सकता है, नौ महीना भी लग सकता है, डिपेंडिंग ऑन आपका कितना आप सीख सकते हैं एक दिन में। तो वो अगर कोर्स आप फॉलो कर लेते हैं, पूरा कंप्लीट कर लेते हैं, तो आप एक एक्सपीरियंस डेवलपर की भी जॉब निकाल सकते हैं, मतलब एक्सपीरियंस डेवलपर का भी एक इंटरव्यू निकाल सकते हैं। इतनी चीज़ें मैंने अच्छे से वहाँ पे कवर की हैं। मैंने फ्रंट एंड का पूरा कोर्स बना के कंप्लीट कर दिया है, हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको मिल जाएगा, प्लेलिस्ट के फॉर्म में है, 231 वीडियोस हैं उसके अंदर। और इस कोर्स की ज़रूरत हमारे देश के अंदर बहुत सारे बच्चों को है। भारत के अंदर बहुत सारे बच्चे हैं जो कि सीखना चाहते हैं, लेकिन उन्हें सही कोर्स नहीं मिल रहा है, सही गाइडेंस नहीं मिल रही है, सही टीचर नहीं मिल रहा है। तो आप जितना हो सके इस कोर्स को, इस चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ या ऐसे बच्चे जो कि सीखना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं वेब डेवलपमेंट में, उनके साथ शेयर करिए, उनको बताइए इस कोर्स के बारे में, ताकि वो जो सीखना चाहते हैं वो अच्छे से सीख पाएँ। और अगर सीखते टाइम कोई डाउट आता है तो मैं हर संडे गूगल मीट पे लाइव करता हूँ, रात आठ बजे से ग्यारह बजे तक लगभग तीन घंटे में बैठता हूँ और फ्री में कोई भी बच्चा आके वहाँ पे अपने डाउट्स पूछ सकता है। तो बहुत सारे बच्चे आते हैं, हर मतलब हर संडे को हम करते हैं ये। तो रात के आठ से बारह बजे तक कोई भी गूगल मीट ज्वाइन करके फ्री में अपने डाउट्स पूछ सकता है। और हमारा एक टेलीग्राम का ग्रुप है, वहाँ पे बच्चे आपस में एक दूसरे की हेल्प करते हैं, तो वो ग्रुप को ही ज्वाइन कर सकता है जो भी सीख रहा है, और दूसरे बच्चों से अपनी हेल्प ले सकता है, डाउट्स क्लियर कर सकता है। तो यही है मेरा एक कोशिश है कि हम अपने देश के लिए कुछ कर सकें। ऐसे बच्चे जो कि लाचार हैं, जिन्हें कोर्स नहीं मिल रहा है, सही टीचर नहीं मिल रहा है, उन तक ये कोर्स पहुँचे और वो सीख पाएँ। बस मेरा यही एक अपनी तरफ से कोशिश है। यहाँ पर एक बात मैं क्लियर कर दूँ कि मेरा कोर्स अगर फ्री है तो फ्री कोर्सेस ही अच्छे होते हैं, या जो फ्री में पढ़ाते हैं वही अच्छे होते हैं, जो पेड कोर्सेज पढ़ाते हैं वो ख़राब होते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो भी इंस्ट्रक्टर है, जो भी पेड कोर्सेस से पढ़ा रहा है या फ्री से पढ़ा रहा है, कैसे भी पढ़ा रहा है, सब अच्छे हैं। जो मैंने खुद सीखा, मेरी जो लाइफ चेंज हुई वो एक पेड कोर्स से ही चेंज हुई है। तो ऐसा नहीं होता है कि अगर कोई पेड कोर्स बना रहा है तो वो स्कैम कर रहा है। कभी भी आप पेड कोर्स को देख के स्कैम मत बोलना, ठीक है। तो क्योंकि पेड कोर्स से ही मैंने सीखा, मैंने कई सारे पेड कोर्सेस लिए हैं। अगर आप उस कोर्स को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, इसका मतलब सिंपली आपके लिए वो कोर्स नहीं है, ठीक है। अगर आप आराम से अफोर्ड कर सकते हैं तो वो कोर्स आपके लिए है। हालांकि मैंने फ्री में ये जो पूरा कोर्स है फ्री में ही कर दिया है, तो ये तो कोई भी एक्सेस कर सकता है। अब कोई भी एक्सेस कर सकता है, इसका एक डाउन साइड ये है कि बहुत सारे लोग स्टार्ट करेंगे, बीच में छोड़ देंगे, क्योंकि कोई कमिटमेंट नहीं रहेगा, कुछ कुछ उनका जाएगा नहीं। अगर कोई पेड कोर्स देख के स्टार्ट करता है तो कम से कम पैसे के कारण ही वो सीखता रहता है। इस कोर्स को बनाने का मेरा यही motivation है कि हमारे देश का कोई भी बच्चा अगर वेब डेवलपमेंट सीखना चाहता है तो उसको रिसोर्सेज की कमी के कारण कभी हेल्पलेस वाली फीलिंग ना आए। जैसे मुझे एक बार फीलिंग आई थी एक टाइम पे, जब मुझे फिजिक्स सीखना था तो मुझे कोई अच्छा टीचर ही नहीं मिल रहा था, अच्छे से कोई समझा ही नहीं रहा था। वो हेल्पलेसनेस वाली फीलिंग जो है ना वो बहुत ख़राब होती है।
तो मेरा यही गोल है कि हर एक बच्चे तक ये कोर्स पहुँचे। इस कोर्स का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा कोर्स फॉलो करेंगे तो आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि मैं कभी भी किसी वीडियो में लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं बोलता हूँ, क्योंकि वो मुझे अच्छा नहीं लगता, मुझे थोड़ा डिस्ट्रैक्टिंग लगता है। मैं यहाँ पे लाइक शेयर सब्सक्राइब के लिए नहीं आया हूँ, वो तो मिलेगा ही, मुझे पढ़ाना है, वो डिस्ट्रैक्टिंग लगता है मुझे, बेसिकली वो मुझे सूट ही नहीं करता कि मैं ऐसा बोलूँ। तो और बेल आइकन तो आज तक मैंने बोला ही नहीं है कभी किसी वीडियो में। शेयर सब्सक्राइब शायद किसी कमेंट कमेंट तो बोल देता हूँ कि कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, लेकिन शेयर सब्सक्राइब हर एक वीडियो में जैसे लोग का वो रहता है ना, एक टेम्पलेट आएगा फिर बेल बेल आएगा फिर वो बजेगा, इस पर घंटी को दबाओ, ये सब तो कभी बोलता ही नहीं हूँ। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको नहीं करना है, आप जो भी आपसे बन पड़े सपोर्ट वो करिए आप सपोर्ट। मेरा मेन गोल यही है कि ये कोर्स किसी तरह से बच्चों को पहुंच जाए, कैसे भी डाउनलोड कर लें, कुछ भी कर लें, वो देख लें। मुझे लाइक शेयर सब्सक्राइब या व्यूज़ से मतलब नहीं है, बस उन तक पहुंच जाए, उन्हें पता हो कि ऐसा कुछ है। वो चाहे अपने लोकल में रख के देखें, मुझे व्यूज़ नहीं मिलेंगे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो डाउनलोड करके देखें, कैसे भी देखें। तो मुझे बस इससे फ़र्क पड़ता है कि कोई बच्चा जो कि हेल्पलेस है, जिसको ज़रूरत है, उसको ये कोर्स मिल जाए, बस that's it. अब ये गोल पूरा करने में आप मेरी मदद कर सकते हैं, ये कोर्स को शेयर कर सकते हैं। आप जिसको भी लगे, जिसको भी ज़रूरत हो उसको शेयर करिए, जिसको ज़रूरत नहीं उसको शेयर करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो बस यही बताना था आपको मेरी जर्नी, मैंने कैसे वेब डेवलपमेंट सीखा, कैसे बिना degree के हमने जॉब ली और अभी मैं काम कर रहा हूँ, यूट्यूब पे भी पढ़ा रहा हूँ। मैं कॉलेज नहीं गया था कभी, लेकिन कॉलेज के बच्चे मुझसे पढ़ रहे हैं। तो बस यही सारी चीज़ें बतानी थी आपको, ताकि आपको भी थोड़ा सा हौसला मिले, थोड़ा सा motivation मिले कि किसी भी एडवर्स सिचुएशन में अगर हैं आप, लेकिन अगर आपको अच्छी गाइडेंस मिल जाती है, अच्छा कोर्स मिल जाता है, अच्छा टीचर मिल जाता है, और अगर आपके अंदर सीखने का जज्बा है, वो कमिटमेंट है, तो आप भी कर सकते हैं कुछ। मिलते हैं अपने कोर्स के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।